नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
बेंगलुरु की स्टार्टअप कंपनी की सीईओ सूचना सेठ गोवा के होटल में बेटे की हत्या करने के बाद लाल रंग का एक ट्रॉली बैग लेकर निकली थी। बैग काफी भारी था। गोवा कर्नाटक बॉर्डर पर सूचना चार घंटे ट्रैफिक में फंसी रही। सूचना को कर्नाटक ले जाने वाले टैक्सी ड्राइवर की पहचान नॉर्थ गोवा के रहने वाले रायजान डिसूजा के रूप में की गई। उसने मीडिया को बताया कि उसे सात जनवरी की रात ग्यारह बजे होटल के रिसेप्शनिस्ट ने कॉल किया था। उसने कहा कि सूचना को बेंगलुरु जाना है। तीस हजार रुपए किराए पर बात पक्की हुई थी। टैक्सी ड्राइवर के मुताबिक वह रात साढ़े बारह बजे अपने एक साथी के साथ होटल पहुंचा था। सूचना ने बताया कि उसे अर्जेंट काम है। इसके बाद वे रात में ही बेंगलुरु निकल गए। गोवा कर्नाटक बॉर्डर पर एक ट्रक का एक्सीडेंट हुआ था, जिसके कारण लंबा जाम था। सूचना करीब चार घंटे तक वहां फंसी थी। टैक्सी ड्राइवर ने सूचना को गोवा एयरपोर्ट छोड़ने की पेशकश की। हालांकि सूचना ने कहा कि वो टैक्सी से ही जाना चाहती है, भले कितना भी समय लगे। टैक्सी ड्राइवर के मुताबिक उसे सूचना की बात थोड़ी अजीब लगी, क्योंकि सूचना ने कहा था कि उसे बेंगलुरु अर्जेंट पहुंचना है। सूचना रास्ते भर चुप थी। उसने सिर्फ एक बार ड्राइवर से पानी पूछा। पुलिस के मुताबिक सूचना मूल रूप से पश्चिम बंगाल की निवासी है। वो बेंगलुरु में रहती है, वहीं वेंकटरमन केरल के रहने वाले हैं। दोनों की 2010 में शादी हुई थी। वेंकटरमन एक एआई डेवलपर हैं। 2019 में सूचना ने एक बेटे को जन्म दिया। हालांकि 2020 में सूचना और उसके पति के बीच विवाद शुरू हो गया। इसके बाद दोनों ने 2022 में तलाक की अर्जी लगाई। कोर्ट ने आदेश दिया था कि सूचना के पति अपने बच्चे से हर रविवार को मिल सकते हैं। सूचना नहीं चाहती थी कि उनका पति बेटे से मिले। पुलिस को शक है कि इसी वजह से सूचना ने अपने बेटे की हत्या की होगी। सूचना ने अगस्त 2023 में पति पर घरेलू हिंसा का भी आरोप लगाया था। उसने कहा था, पति मेरा और मेरे बेटे का शारीरिक शोषण करता है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।